नमस्कार, कैसे हैं आप सब। सो एक बड़ी update आई है CUCET और Delhi University को लेकर। और देखिए वीडियो बहुत छोटी है लेकिन बहुत ही इन्फॉर्मेटिव है आपके लिए। और ये update जो है इंडियन एक्सप्रेस न्यूज़पेपर के अंदर आई है और ये कल आई थी, लेकिन कल मेरी थोड़ी तबीयत ठीक नहीं थी तो मुझे लगा कि मैं आपको आज बता दूंगा। सो देखिए update क्या है, सीधे सीधे हम बात करते हैं और वीडियो बहुत छोटी है। तो इंडियन एक्सप्रेस ने प्रिंट किया था foreign universities and Delhi University के बारे में। तो उन्होंने कहा था कि जो फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ हैं वो बहुत ज़्यादा एडेप्टेबल होती है। उन्होंने एक वर्ड यूज़ किया था एडेप्टेबल। उन्होंने कहा कि जिस तरह से लास्ट ईयर कोविड आया था तो जो फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ थी उन्होंने चेंज को एडेप्ट किया, उन्होंने एडमिशन प्रोसीजर के अंदर जो चेंजेस आए उसको एडेप्ट किया। तो उस तरह से Delhi University को भी एडेप्टेबल होना चाहिए। और देखिए इसके अंदर एग्जैक्ट क्या लिखा हुआ है वो मैं आपको पढ़कर बताता हूँ। और ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जितने भी स्टूडेंट्स Delhi University के अंदर एडमिशन लेने वाले हैं उन सभी के लिए। तो देखिए इसके अंदर लिखा हुआ है कि एक ऑफिशियल, जो कि Delhi University के ऑफिशियल है, उन्होंने इंडियन एक्सप्रेस को कहा है कि हम लोगों ने सोचा है कि हम लोग पचास परसेंट वेटेज CUCET को देंगे एंड पचास परसेंट वेटेज जो होगी वो हम ट्वेल्थ क्लास की परसेंटेज को देंगे। इतना तो देखो आप सभी को पता है। अब update जो है वो इसके बाद आएगी। तो update क्या है, फिर उन ऑफिशियल ने इंडियन एक्सप्रेस को ये भी बोला है कि अगर बोर्ड एग्ज़ाम्स एक जून के बाद और ज़्यादा पोस्टपोन हो जाते हैं, फर्दर पोस्टपोन हो जाते हैं, तो ये भी हम लोग कर सकते हैं कि हंड्रेड परसेंट जो वेटेज है वो CUCET को दे दी जाए। I hope clear हो गई हैं बातें। पहले Delhi University ने सोचा था कि हम लोग पचास percent weightage twelfth class की परसेंटेज को देंगे एंड पचास परसेंट वेटेज हम लोग देंगे CUCET को, लेकिन जिस तरह से बोर्ड एग्जाम्स पोस्टपोन हो रहे हैं तो इस हिसाब से अगर वो और ज़्यादा पोस्टपोन हो जाते हैं तो ट्वेल्थ क्लास की जो परसेंटेज है वो तो बहुत ज़्यादा लेट हो जाएगी। फिर उन्होंने कहा है कि अगर ज़्यादा पोस्टपोन हो गए तो हम हंड्रेड परसेंट जो वेटेज है वो CUCET को दे देंगे और CUCET के बेसिस पर ही एडमिशन्स होंगे। तो देखिए मुझे लेकिन ये लगता है कि अब जिस तरह से देखिए कोविड केसेस जिस तरह से बढ़ रहे हैं, आज ही लगभग दो लाख सोलह हज़ार या दो लाख सत्रह हज़ार के आसपास केसेस आए हैं। तो ऐसे में अगर बोर्ड एग्जाम्स ही नहीं हो सकते तो फिर एन टी ए जो है वो CUCET किस तरह से करवा सकता है, क्योंकि CUCET भी जब अगर आप करवाएंगे तो आपको सेंटर के अंदर जाना ही पड़ेगा, तो फिर CUCET किस तरह से हो सकता है, तो ये भी एक सोचने वाली बात है। लेकिन इसके साथ साथ मुझे एक चीज़ ये भी लगती है कि अगर मान लीजिए CUCET होता है तो शायद वो होम बेस्ड भी हो सकता है। मतलब कंफर्म नहीं हूँ मैं कि होगा या फिर नहीं होगा, और होगा तो होम बेस्ड होगा या फिर नहीं होगा, किसी भी चीज़ को लेकर कोई भी कंफर्म नहीं है। लेकिन अगर CUCET होता है कोविड के अंदर तो फिर वो होम बेस्ड भी हो सकता है, होम बेस्ड होने के चांसेस हो जाते हैं। और देखिए अगर आप CUCET की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो हम लोगों का एक Instagram page है टेल अंडरस्कोर एजुकेशन। वहाँ पर हम लोग क्या करते हैं कि आ, हर रोज़ G K, verbal, logical reasoning and quants, जो आपका एप्टीट्यूड का सेक्शन ए है, वहाँ पर उसकी पोस्ट डेली आती हैं और उसकी स्टोरी के अंदर हम लोग अक्सर क्विज करवाते रहते हैं, तो स्टूडेंट्स को काफ़ी मज़ा आता है। मतलब मैं ये नहीं बोल रहा कि आपकी पूरी प्रिपरेशन हो जाएगी, लेकिन अगर आप इंस्टाग्राम पर फॉलो करते हैं तो CUCET से रिलेटेड काफ़ी ज़्यादा अपडेट्स भी आती हैं और वहाँ पर क्या होगा कि आप एक्टिव रहेंगे CUCET को लेकर। मतलब ऐसा नहीं होगा कि आपको पता ही नहीं कि क्या चल रहा है। आपको एक्टिव रहेंगे, आपको सारी की सारी अपडेट्स मिल जाएंगी। इसके साथ साथ आपको G K, verbal, L R N, quants के क्वेश्चंस मिलेंगे, क्विज आपके होंगे। सो काफ़ी मज़ा आएगा आपको। अगर आप CUCET के एस्पायरिंग स्टूडेंट हैं तो आप इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं टेल अंडरस्कोर एजुकेशन। और जैसे ही CUCET confirm होता है उसी वक्त हम लोग इंस्टाग्राम पेज को बहुत ज़्यादा एक्टिव कर देंगे। आपको हर रोज़ बहुत सारी पोस्ट मिलेंगी, बहुत सारे सारे वोकेबलरी के वर्ड्स मिलेंगे, तो काफ़ी ज़्यादा सही होगा। आप लोग हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं टेल अंडरस्कोर एजुकेशन। सो देखिए, जब भी कोई दूसरी नई अपडेट आएगी तो मैं सबसे पहले आपको बता दूंगा। और वीडियो देखने के लिए शुक्रिया। I hope आपको ये अपडेट पसंद आई होगी और I hope आप काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज भी होंगे कि क्या होने वाला है। <laughs> I know सब कंफ्यूज हैं, लेकिन जो भी होगा वो सभी के लिए एप्लीकेबल होगा, सिर्फ आपके लिए नहीं होगा। तो टेंशन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है और मस्त रहो, चिल रहो और thank you so much.